हेलो फ्रेंड्स, जो आपको मेरी टेबल के ऊपर जो इंजेक्शन दिख रहा है Prednisolone, इस इंजेक्शन के बारे में आज की वीडियो में आपको डिटेल से बताया जाएगा कि ये कॉर्टिकोस्टेरॉइड जो इंजेक्शन Prednisolone आता है एसीटेट, ये इंजेक्शन आपके पशु में क्या काम करता है, कितनी डोज देनी चाहिए, कौन सी बीमारी में देने पर ये इंजेक्शन आपके पशुओं के लिए एक रामबाण है और कौन सी बीमारी में देने पर आपके पशुओं के लिए ये खतरनाक भी साबित हो सकता है, कौन सी Disease में देना चाहिए, कितनी डोज देनी चाहिए, कितनी मात्रा में देनी चाहिए, यानी पूरी डिटेल से आपको Prednisolone injection के बारे में बताया जाएगा। यदि वीडियो लंबी भी होगी तो वीडियो को आप स्किप करके मत देखना, वीडियो को पूरी देखना। यदि वीडियो आप पूरी देखेंगे तो आपको पूरा प्रॉपर नॉलेज मिल जाएगा कि Prednisolone injection पशुओं में क्या-क्या काम करता है और इसके फायदे भी क्या हैं और नुकसान भी क्या है। जो अभी भी इस चैनल पर जो नए जुड़े हैं तो पहले आप इस चैनल को Subscribe जरूर कर लें, जो लाल वाला बटन आपको दिख रहा है उसको दबा लें, साथ में आप बेल आइकन को भी दबाएं और उसमें जो ऑल वाला ऑप्शन आता है उसको दबाएं ताकि भविष्य में आने वाली हर प्रकार की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। देखो ये Prednisolone injection है जो आपको दिख रहा है, ये एक इस तरह से दूधिया कलर में आता होता है, जो क्या करता है कि जो पशुओं के शरीर में क्या होता है कि तरल पदार्थ होता है, उसमें क्या है कि इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, तो उनको संतुलित बनाए रखने में भी इस इंजेक्शन का बहुत बड़ा रोल है। यदि आपके पशुओं में किसी भी तरह की यदि सूजन को कम करता है, किसी भी तरह की यदि सूजन आ गई है, यदि आपके पशुओं में कहीं पर भी चाहे वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण सूजन आती हो, तो भी इस कॉर्टिकोस्टेरॉइड जो ये Prednisolone जो ये इंजेक्शन है, ये इंजेक्शन एंटीबायोटिक के साथ प्रयोग किया जाता है और उसमें भी बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। यदि पशुओं में यदि Arthritis है, जोड़ों में दर्द है, चलने में दिक्कत हो रही है, तो ये इंजेक्शन आपके पशु में बहुत ही अच्छा रोल है इस इंजेक्शन का, यानी उसके अंतर्गत ये इंजेक्शन प्रयोग किया जाता है और अच्छा भी रिजल्ट मिलता है। यदि आपके पशु में किसी भी तरह की तरह से मेटाबॉलिक मेटाबॉलिज्म जो बीमारी हो गई है, कीटोसिस रोग हो गया है, तो कीटोसिस रोग के अंतर्गत जिस प्रकार से आपके पशु में खाना तो खा रहा है लेकिन आपका पशु बांट नहीं खा रहा है या दाना मिश्रण नहीं खा रहा है, तो उस स्थिति के दौरान भी ये इंजेक्शन प्रयोग किया जाता है। ये Prednisolone injection क्या करता है कि आपके पशु के शरीर में क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट है, लिपिड है, प्रोटीन को मेटाबॉलिज्म है उसको नियमित करने का काम करता है और इसका महत्वपूर्ण है। यदि आपके पशु में स्किन से संबंधित किसी भी प्रकार की यदि Disease है तो उसमें ब्लड की सप्लाई को सुचारू रूप से चालू रखने में भी ये इंजेक्शन बहुत ही बड़ा रोल है, उसमें भी बहुत अच्छा काम करता है। कहने का मतलब है कि यदि स्किन से संबंधित यदि आपके पशु में यदि कोई बीमारी है तो उस स्थिति के दौरान भी ये इंजेक्शन लगाया जाता है। लेकिन एक और बताना चाहता हूँ कि इंजेक्शन लंबे समय तक आप उस पशु में प्रयोग नहीं कर सकते जो Skin Disease है। यदि लंबे समय तक प्रयोग करेंगे तो स्किन पर एक मोटी परत बन जाएगी, बाद में क्या है कि वो वहाँ पर खुरदरी होने लग जाएगी, यानी अलग हो सकता है। तो ये लिमिट डोज तक ही इन पशुओं को दिया जाता है। यदि आपके पशुओं में किसी भी तरह का यदि बॉडी में एलर्जिक रिएक्शन हो गया है तो एक्यूट स्टेज में हो गया है या आपने लग रहा है कि आपके पशु में रिएक्शन हो गया, तो उस स्थिति के दौरान तुरंत के तुरंत आप Prednisolone injection का प्रयोग करें, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है उन पशुओं में जिन पशुओं में इस प्रकार की दिक्कत होती है। तो एलर्जी से संबंधित कोई भी किसी भी प्रकार की आपके पशु में जिस प्रकार से इंजेक्शन या कोई एंटीबायोटिक ऐसी है जो रिएक्शन कर गई है, या किसी ने कुछ प्रकार का जहरीला जानवर काट लिया है, या कोई कुछ इस तरह का खा लिया है उसकी वजह से आपके पशुओं को रिएक्शन हो गया है, या किसी एनवायरमेंटल या किसी भी प्रकार की पॉइजनिंग की वजह से भी यदि आपके पशु में रिएक्शन हो जाता है, तो उस स्थिति के दौरान ये इंजेक्शन है प्रेडनिसोलोन, ये इंजेक्शन उन पशुओं में लगाया जाता है और उनमें भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपके पशुओं में मिलता है। देखो, कहने का मतलब है कि जो ये इंजेक्शन है ये आपके पशु में प्रयोग करें। यदि आपके पशु में Ketosis Disease है तो भी आपको ये इंजेक्शन लगाएं, अच्छा है। कीटोसिस के बारे में मेरे चैनल पर एक डिटेल सी वीडियो बनी हुई है, इसके क्या सिम्टम्स होते हैं, कैसे लगाएं, कौन कौन सी डिजीज़ देनी चाहिए, उसमें भी है। एलर्जिक रिएक्शन है उसमें आपको ये इंजेक्शन लगाना चाहिए। Arthritis है, जोड़ों में दर्द है तो भी लगाएं। यदि आपके पशुओं में किसी भी आंख के अंतर्गत यदि कॉर्निया में घाव हो गया है आंखों में अंदर, तो आंखों का यदि इन्फेक्शन हो गया है तो उस स्थिति के दौरान भी ये Prednisolone injection लगाया जाता है, उनमें भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट उन पशुओं में देखने को मिलता है। आपको एक सावधानी के लिए एक और बताना चाहता हूं मैं, यदि आप यदि इस इंजेक्शन का यदि प्रयोग आप अकेले ले रहे हैं, यदि किसी भी कोई भी बीमारी है इस तरह की जो मैंने बीमारियां बताई हैं, उन बीमारियों में यदि आप इस अकेले इंजेक्शन का प्रयोग करें और अदर इंजेक्शन यदि आप नहीं लगा रहे हैं तो भी ये आपके पशुओं के लिए अच्छा रिजल्ट देने वाला नहीं है। एक बार तो आपके पशुओं को रिजल्ट मिल जाएगा, बट आगे जो बीमारी है वो और भी ज़्यादा फैल सकती है। कहने का मतलब है कि जब यदि आपके पशुओं में यदि इस तरह के जो रोग होते हैं तो उसमें अकेला इंजेक्शन प्रयोग लिया जाता है तो उसमें एक बार तो आराम मिल जाता है, लेकिन फिर क्या है कि आपके पशु में उस रोग के जैसे ये इंजेक्शन बंद कर देते हैं तो उसमें पशुओं के रोग के लक्षण है वो वापस आपके पशु में देखने को मिलने लग जाते हैं। इसलिए जब भी यदि पशुओं का ट्रीटमेंट किया जाता है तो उसका जो भी एंटीबायोटिक है, एनाल्जेसिक है या अदर जो इंजेक्शन लग रहे हैं, उन इंजेक्शनों के साथ यदि वो जो ये बीमारियां मैंने बताई हैं तो उनके साथ आप ये इस इंजेक्शन का प्रयोग उन पशुओं में ज़रूर करवाएं। यदि इस इंजेक्शन का प्रयोग यदि लंबे समय तक यदि आप प्रयोग करते हैं तो जैसे छोटे पशु हैं तो उनके अंतर्गत बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है, आपके पशुओं की भूख व प्यास लगना बंद हो जाती है, आपके पशुओं को बार बार पेशाब आता है, शरीर पर जगह जगह से बाल झड़ने स्टार्ट हो जाते हैं। यदि पशु में किसी जगह पर यदि घाव हो गए हैं, ये इंजेक्शन यदि प्रयोग करें तो वहाँ पर उस पशु का घाव भी नहीं भरता है। यानी लंबे समय तक ये प्रयोग नहीं कर सकते। एक ही स्टेज में यदि किसी भी तरह की दिक्कत हो गई है तो दो से तीन दिन इस इंजेक्शन का प्रयोग या तीन से चार दिन ये इंजेक्शन का प्रयोग लगातार करवा सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप बहुत लंबे समय तक अकेला इंजेक्शन ये लगा सकते हैं। रही बात इसकी डोज की, जो बड़े पशु हैं उनकी डोज होती है पच्चीस से पचहत्तर एम जी।
या इससे ऊपर या सौ एम जी तक इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। रही बात इसकी एम एल में डोज निकाल करके बताऊं तो ये इंजेक्शन पशुओं के अंतर्गत पाँच एम एल से, जो लार्ज एनिमल्स है पाँच एम एल से लेकर के दस एम एल तक ये इंजेक्शन उन पशुओं में लगाया जाता है। इंट्रामस्कुलर भी लगा सकते हैं, या यदि आपके पशु में आर्थराइटिस है, जोड़ू में है तो इंटर जोड़ू में भी ये इंजेक्शन लगता है। यानी जिस स्थान पर यदि दर्द है वहाँ पर ये इंजेक्शन भी लगाया जा सकता है। इसी तरह से यदि आपके जो डॉग हैं या कैट है तो उसके अंदर भी ये पाँच से बीस एम जी यानी हाफ एम एल से लेकर के और दो एम एल तक ये इंजेक्शन उनको भी लगाया जाता है, यदि उनमें भी इसी तरह की कोई डिजीज़ है तो। ये इंजेक्शन एक बार लगाने के बाद में चौबीस घंटे बाद में आप वापस रिपीट भी करवा सकते हैं। जैसे आपके गाय, भैंस है, भेड़ है, बकरी है, डॉग है, बिल्ली है, सुअर है, इन सभी में ये इंजेक्शन का प्रयोग करवाया जाता है। कौन सी स्थिति में ये इंजेक्शन बिल्कुल भी नहीं लगाना चाहिए? यदि आपका पशु प्रेग्नेंट है तो प्रेगनेंसी स्टेज में इस इंजेक्शन का प्रयोग भूल कर भी न करवाएं, इस बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है। यदि आपका, वरना आपके पशुओं का अबॉर्शन हो सकता है। रही बात दुधारू पशुओं को भी ये इंजेक्शन नहीं लगाना है, क्योंकि इससे आपके पशुओं का दूध भी डाउन हो सकता है। जहाँ तक हो सकता है आपको मैंने Prednisolone injection के बारे में डिटेल से बताने की कोशिश की है कि ये इंजेक्शन पशु में क्या काम करता है। हालांकि ये इंजेक्शन इतना महंगा भी नहीं आता है, दस एम एल की जो इसकी आपको एम आर पी दिख रही होगी, ये इतनी ही एम आर पी का ये इंजेक्शन आता है, जो आपको ये एम आर पी आपको स्क्रीन पर आपको साफ साफ दिख रही है। बहुत सस्ता इंजेक्शन है, पशुओं में कई रोगों में काम करता है। रही बात प्रेग्नेंट पशुओं को आप बिल्कुल भी ये इंजेक्शन न लगाएं। यदि आपको Prednisolone injection पर यदि मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो नीचे जाके आप कमेंट में लिखिए। मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ और मेरे जितने वेटरनरी स्टूडेंट हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सकता है शेयर करें। मेरी वीडियो को आप लाइक करें, आपके एक लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए हर समय ऐसे लाता रहूँगा। यदि आप इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।